शीघ्रता, उस शीघ्रता की नदी में उसने महावर्तन, नदी में महावर्त माने बाढ़ उत्पन्न कर दी है। तो सैव संभ्रम तरंगिणी महावर्तन अंगकिरत, सैव माने उस मुरली ने, संभ्रम माने शीघ्रता रूपी नदी में महावर्तन अंगकिरत, महा आवर्त को, महाबाढ़ को उत्पन्न कर दिया। वो वंशी निनाद जैसे ही पहुंचा, प्रिया में एकदम हड़बड़ी मच गई, एकदम शीघ्रता मच गई है। और तदा देवताम किमु जवात अभिविशद, मानो मुरली ने कोई देवी को ही श्री किशोरी जी में आविष्ट कर दिया, जैसे कोई दैवी शक्ति श्री प्रिया में, लोकवत लीला में कह रहे हैं, दैवी शक्ति प्रिया में जैसे प्रवेश कर गई है। तदा देवताम किमु जवात अभिविशद कांचनाप नुदती भ्रियो ह्रिया, और जिस देवी ने श्री प्रिया के हृदय से भय और लज्जा इन सब को दूर कर दिया। जैसे यदि किसी के ऊपर कोई भूत प्रेत देवी देवता उनका आवेश हो, तो जितनी देर आवेश होता है उतनी देर वो व्यक्ति भय, वो लज्जा इन सबसे दूर होकर के जैसे आविष्ट हो जाता है, ऐसे ही आज उस वेणुनाद रूपी दूती ने कोई ऐसा जादू टोना श्री प्रिया जी के ऊपर डाला कि मानो देवताम किमु, किमु माने क्या ऐसा हुआ, ये संदेह में किमु शब्द का प्रयोग है कि क्या कदाचित कोई देवता को ही जवाब अभिविशद शीघ्रता पूर्वक श्री राधिका के हृदय में उस वंशी ने प्रवेश करा दिया है। कांचनाम कोई अपूर्व देवी, उस देवी ने किया क्या, बोले अपनुदती भयो ह्रियम भियो ह्रियम, जिन्होंने भय और ह्री माने लज्जा इन दोनों को अपनुदती दूर करती हुई कोई देवी को ही प्रवेश करा दिया है। कुत्र वास्म पततोंघ्रि पंकजे, उस समय श्री राधिका दौड़ी। अब दौड़ रही हैं, श्री राधिका को होश नहीं है, श्री विश्वानंद को ये श्याम सुंदर से मिलन के समय श्री प्रिया में जो अपूर्व संभ्रम दशा उत्पन्न हो रही है, उस हड़बड़ाहट का वर्णन कर रहे हैं, शीघ्रता का वर्णन कर रहे हैं। आह, जय हो श्री किशोरी जी की वो शोभा अद्भुत। सखीगण पीछे पीछे जैसे दौड़ लगा रही है। श्री प्रिया के चरण कहां गिरेंगे इसका उनको होश नहीं है। कुत्रवास्म पतितोंग्र पंकजे, उनके अंग्र पंकज, अंग्री माने चरण, पंकज माने कमल, श्री राधिका के चरण कमल कुत्रवा पतितः, कहां गिरे उनको होश नहीं। मैं गिरूंगी कि फिसलूंगी ये होश नहीं है। कहां मेरे चरण, कहां कांटे हैं, कहां कंकड़ है, कहां कीच है, इसका उनको होश नहीं है। बस दौड़ लगाना चाह रही है। तो कुत्रवात्र पतितोंग पंकजे, उनके अंग पंकज कहां हैं। पाण पल्लव युगम किमाददे, अरे उनने कोई सामग्री ली है कि नहीं ली है, कोई सामग्री पूजा की छूटी तो नहीं है, इसका भी होश नहीं है कि पाण पल्लव युगम, उनके श्रीहस्त युग उन्होंने किम आददे, क्या ले रखा है, ये राधिका को होश नहीं है। कहां उनके चरण गिर रहे हैं, कहां उन्होंने हाथ में कौन सी चीज ले रखी है। किंच नापदे न विवेद सा यतः, किंच नापि न विवेद सा यतः, कौन सी वस्तु मुझे लेनी है, मैं कहां, मुझे किस रास्ते से जाना है, यह भी उनको पता नहीं है। किंचन आप माने कुछ भी, न विवेद सा यतः, श्री राधिका जान नहीं पा रही हैं। वे तो केवल स्नापिताश्रु सललैक कंपतः, नेत्रों में बस अश्रुधारा प्रवाहित हो रही है, अश्रु से युक्त होकर के सललैक नेत्र से, नेत्र के जल से भीगी हुई और अकंपतः कांपती हुई बस दौड़ी हुई चली जा रही है। ये स्वरूप कहीं दिखता है श्रीमन महाप्रभु, श्री गंभीरा नीलम श्रीमन महाप्रभु में बिल्कुल यही स्वरूप दिखता है कि चटक पर्वत के ऊपर कहां चढ़े हुए चले जा रहे, होश ही नहीं श्रीमन महाप्रभु, और उसके पीछे सब भक्तगण दौड़ रहे हैं। ऐसे यहां पर श्री स्वामिनी श्याम सुंदर के पीछे जैसे दौड़ रही हैं और सारी सखीगण ललता, विशाखा, श्री रूप मंजरी ये पीछे पीछे जैसे दौड़ लगा रही हैं। हाथ में क्या ले रखा है, कहां मेरे पर चरण पड़ेंगे, पगडंडी है, कहीं जाने की चढ़ने की जगह है नहीं है, इन सबों की बिल्कुल परवाह नहीं है। श्री राधिका दौड़ी हुई चली जा रही हैं। कुत्रवास्म पतितांघ्रि पंकजे, कहां चरण गिर रहे हैं। पाण पल्लव युगम किम आददे, मेरे हाथ में क्या चीज है इसकी भी परवाह नहीं। किंचनापि न विवेद, किस मार्ग से जाऊंगी, कौन देखेगा, क्या मैंने पहन रखा है, इन सब का भी होश नहीं है।
स्नापिताश्रु सलिलैः, नेत्रों से अश्रुधारा प्रवाहित हो रही है, प्रवाहित हो रही है और अकंपतम उस समय दौड़ी हुई चली जा रही है। काननाभिसरणोचितांशुका कल्प वेश परिधापनोन्मुखी सा सखीरपि विलंब शंकया क्षिप्य वेश मकृतम स्वयं तनु। सखी कह रही है, बोले अरे सखी तनिक रुक, मैं तेरा अभी श्रृंगार तो कर दूं। श्री किशोरी जी कह रही हैं, बोले अरे तू श्रृंगार करेगी, रहने दे रहने दे, बहुत मिनर मिनर धीरे धीरे करती है श्रृंगार, बहुत देर लगाती है, मैं तो अपने आप कर लूंगी। तो सखी श्रृंगार करने के लिए दौड़ रही है, परंतु श्री ये पूर्वांग लीला में प्रिया जी की जो वन आगमन की जो लीला है वो गजब। उस समय जो शीघ्रता है प्रिया की वो दर्शनीय। उस समय कह रही है रहने दे रहने दे, मुझे नहीं कराना है तुझसे श्रृंगार, मैं तो अपने आप धारण कर लूंगी। ऐसा कहकर के सखी जो है उन सखियों, सखी श्रृंगार करें करें उसके पहले ही ये स्वयं ही उल्टा सीधा श्रृंगार धारण करके विराजमान हुई। और उस समय श्री प्रिया में विभ्रम नाम करके जो दशा वो उत्पन्न हो गई। विभ्रम दशा का लक्षण श्री उज्ज्वल नीलमणि में रूप गोस्वामी जी ने वर्णन किया है कि बल्लभ प्राप्त बेलायाम मदनावेश संभ्रमा विभ्रमो हार माल्यादि भूषा स्थान विपर्यय। कि बल्लभ की प्राप्ति की बेला में इतना आवेश है कि आवेश के कारण जहां पर भूषा स्थान विपर्यय, किस आभूषण को कहां धारण करना चाहिए इस का भी विचार त्याग करके कोई सा आभूषण कहीं जिन्होंने पहन रखा है, पहनने के वस्त्र ओढ़ रखे हैं, ओढ़ने के वस्त्र पहन रखे हैं, ऐसे श्री प्रिया उस समय दौड़ी। उसी शोभा का वर्णन कर रहे हैं, उसी शीघ्रता का यहां पर वर्णन कर रहे हैं कि कानन अभिसरण उचितान सुख, वन में अभिसार करने के उचित जो वस्त्र हैं, अंशुक, अंशुक माने वस्त्र, तो काननाभिसरण उचितांशुका, कानन में अभिसार करने के उचित अंशुक माने वस्त्र, और आकल्प और वेश, आकल्प माने चित्राम तीन तिनका, और वेश माने वस्त्र। परधातनोन्मुखी सखी श्री प्रिया का श्रृंगार करने के लिए उस समय उन्मुख हुई, और प्रिया का श्रृंगार करने के लिए ये उस समय वन के अभिसार के उचित अंशुक वेश इनको प्रस्तुत करना चाह रही हैं। कह रही है, बोले सखी इस श्रृंगार चौकी के ऊपर तू बैठ, मैं तेरा श्रृंगार कर दूं, तेरे हाथ में मेहंदी लगा दूं, चरण में अलता लगा दूं, परंतु कौन को इतनी फुर्सत। सा सखी भी अपनी विलंब शंकया, श्री किशोर जी कह रही है नहीं मुझे नहीं करवाना है, तू बहुत देर लगाती है।
तू श्रृंगार करने के लिए बैठेगी बहुत देर लगाएगी, इस समय जल्दी है मुझे, ऐसा कहकर के सा सखी भी सखी अपनी विलंब शंकया क्षिप्यो, तू रहने दे रहने दे, तुझ पर कुछ नहीं आता है, ऐसा कहकर के सखी के ऊपर भी आक्षेप करती हुई बेशन अकृत स्वयं तनु, स्वयं ही श्रृंगार धारण करने के लिए प्रस्तुत हो गई और जल्दी जल्दी उल्टा सीधा कुछ भी श्रृंगार धारण करके विराजमान है। अब क्या श्रृंगार धारण कर रही है उसका वर्णन कर रही है कि गोस्तनाक्ष मणिहार वेष्ट नहीं, कंठ में जो बड़ा गोस्तन नामक जो हार है, माने सुंदर जिसमें बड़े घुंघरू हैं, ऐसे हार को कंठ की जो त्रिवली, कंठ का जो कंठ हार है, उस गोप हार को श्री प्रिया उसको पहना जाता है। कहां गोपहार को? बोले कंठ में। सारा श्रृंगार धारण करने के बाद में सबसे ऊपर जो माला आती है, जो मोटी और जिसमें मोटे दाने हैं और जिसमें सुंदर बड़े घुंघरू लटके हुए हैं, बड़ी सुंदर जिसमें घंटी लटकी हुई है, ऐसी आभूषण का नाम है गोस्तन हार, गैया के थन के समान हार। तो उस हार को कंठ में धारण करना चाहिए था, परंतु श्री प्रिया ने उस हार को धारण कर लिया है कमर में, जल्दी जल्दी। तो जल्दी है ना प्यारे से मिलने की, तो कमर की कोंधनी को तो पहन लिया है कंठ में, और कंठ के हार को उन्होंने धारण कर लिया है कमर में। तो गोस्तनाक्षम मणिहार, गोस्तन नामक जो मणि का हार है, कंठा गोपहार, उस गोपहार को वेष्ट नहीं, तो गोस्तनाक्षम मणिहार वेष्ट नहीं द्रांग नितंबम अकरोत अलंकृतम, उसे द्राग माने शीघ्रता में, नितंबम अकरोत अलंकृतम, श्री किशोरी जी ने अपनी कमर उनको उससे अलंकृत कर लिया, माने गले के हार को कमर में पहन लिया है। तो द्राग माने शीघ्रता में, नितंबम अकरोत अलंकृतम, नितंब भाग को उस हार से अलंकृत करती हुई विराजमान हुई। और कंठ मबंधी किंकणी सृजा, और जो कमर की कोंधनी थी उसको गले में लटका लिया है।
तो कंठ मबंधी कंकणी सृजः मूर्धनि वेण शिखरे ललाटिका, और जो वेणी थी उस वेणी के स्थान पर ललाटिका जो है बंदनी, उसको तो बांध लिया है जूड़ा में, और जूड़ा की जो बेड़ी थी उसको इन्होंने माथे के ऊपर बांध लिया है। उल्टी बात, जो जूड़ा में लगाने वाली जो बेड़ी है उसको तो बंदनी के रूप में, ललाटिका के रूप में धारण कर रही है, और ललाटिका को वेणी के रूप में धारण करके विराजमान हुई। सो कंठम अवधनि किंकणी सृजन, गले में किंकणी की माला को धारण किया है। मूर्धनि बेणी शिखरे, सिर के ऊपर बेड़ी के ऊपर ललाटिका, ललाटिका उनको धारण करके विराजमान हो गई हैं। और ऐसे जल्दी से विभ्रम दशा को प्राप्त करके ये पधार रही हैं। श्री प्रिया की ये जो शोभा, वो अद्भुत शोभा होकर के विराजमान। अब इसी शोभा का फिर आगे वर्णन करेंगे श्री प्रिया के अभिसार का। तो यहाँ पर विभ्रम नाम करके जो दशा है, वो विभ्रम दशा अपूर्व रूप से उत्पन्न हुई और उस विभ्रम दशा को प्राप्त करके श्री प्रिया श्याम सुंदर के पास में अभिसार करती हुई, अभिसार का नायिका होकर के विराजमान हुई। बोलो श्री लाल लाल की जय, गोविंद जय जय गोपाल जय जय गो। श्री कृष्णाक्षम परम धाम जगद्धाम नमामि तत्। हृदयस्य प्रेरणया प्रवर्तितोऽहं वराकरूपोऽपि तस्य हरेः पदकमलं वंदे श्री चैतन्यदेवस्य। वंदेहं श्री गुरोः श्रीयुत्पदकमलं श्री गुरून् वैष्णवांश्च श्री रूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं श्री कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान सहगण ललिता श्री विशाखान्वितांश्च। आजानुलंबित भुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्षौ विश्वंभरौ द्विजवरौ युगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हे श्री सनातन प्रभु करुणाम्बुराशे, हे रूप दुर्गत जनैक दयावलोको, हे भट्टयुग्म सुमते रघुनाथ दासो, श्री जीव में कुरुत मंदमते दयाम दराक। बोलो श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। परम मंगल श्रीमद् कृष्ण भावनामृत महाकाव्य, जिसमें पूर्वाह्न लीला के अंतर्गत श्री रूप मंजरी जी ललिता जी के आदेश को प्राप्त करके कृष्ण के पास में आई। कृष्ण से श्री राधिका की विरह दशा का वर्णन किया। श्री श्याम सुंदर ने रूप मंजरी जी को अपनी प्रसादी वनमाला दी और मधुमंगल ने कहा कि आप चंपक माला को श्याम सुंदर के पास में भिजवाएं। माने चंपक माला श्री श्याम सुंदर के कंठ का हार बने। श्लेष प्रार्थना की कि चंपे के वर्ण वाली, चंपे जैसा वर्ण वाली, रंग वाली श्री किशोरी जी श्री श्याम सुंदर के कंठ की माला बन करके विराजमान हो, ऐसा प्रयत्न करें। ऐसे दोनों तरफ से जब संकेत हो गए हैं, श्री रूप मंजरी जी लौट करके आई हैं किशोरी जी के पास में, और जैसे ये कहा कि श्याम सुंदर आपकी प्रतीक्षा देख रहे हैं, श्री जटला जी ने आकर के ये कहा कि अरे गोपियों, तुम्हारी दीर्घ सूत्रता जाने कब पूरी होएगी, इतनी मिनर मिनर काम करो, सूर्य कितना ऊंचे चढ़े आए, सूर्य पूजन करने के ताई नहीं जाना है का, जाओ सूर्य पूजन करने के ताई जाओ। गार्गी जी ने आदेश प्रदान किया है। और उस समय आर्या के आदेश को प्राप्त करके श्री राधिका अत्यंत अत्यंत उत्सुक हो गई। और उस समय निमेषा सहता सन्न जनता हृदय विलोड़नम, ये जो महाभाव है, महाभाव का एक अनुभव कि एक क्षण का विलंब भी सहन न करना, निमिष मात्र उसकी असहिष्णुता श्री राधिका में प्राप्त हो रही है। श्री सखी कह रही है आओ मैं तुझे श्रृंगार करा दूं। श्री किशोर जी कह रही है रहने रहने मोई नहीं करना, तू बहुत देर लगावे, मैं तो अपने आप कर लूंगी। और ऐसा कहकर के श्री प्रिया ने उल्टा सीधा श्रृंगार स्वयं ने ही धारण कर लिया। और उस समय श्री प्रिया में शीघ्रता श्याम सुंदर से मिलने की इतनी ज्यादा है कि उस शीघ्रता में विभ्रम नाम करके भाव दशा श्री प्रिया में उत्पन्न हो गई। उसका वर्णन चल रहा था। श्री प्रिया ने पहनने के वस्त्र ओढ़ रखे हैं, ओढ़ने के वस्त्र पहन लिए, कोई आभूषण कहीं पहनने का है उसे कहीं पहन लिया, कहीं पहनने के आभूषण को कहीं पहन लिया। इसमें एक कल्पना रसिक जनों ने भावना की कि ये आभूषण जो हैं ये है सब सखी, हार भी सखी है और कमर में जो कोदनी है वो भी सखी है। तो श्रृंगार सखी वे मानो सख्य प्रीति में आपस में मिल गई और मिलकर के कह रही हैं, बोले अरे सखी, माने कटी रूपी सखी कंठ रूपी सखी से कह रही है कि अरे सखी, अरे देखूं तो सही, तेरा हार तो बड़ा सुंदर है, इस हार को मैं पहन करके देखूं। तो जैसे सखियां परस्पर अपने आभूषणों को बदल करके पहन लेती हैं, ऐसे ही कंठ रूपी सखी ने कटी की कोधनी को धारण कर लिया है और कटी रूपी सखी ने कंठ में पहनने वाला जो गोस्तन नाम करके मणिहार है, सुंदर बड़े बड़े जिसमें घुंघरू हैं, ऐसे गोस्तन रूपी जो हार, वो उस हार को आज कटी रूपी सखी ने धारण कर लिया है। तो जैसे सहेली स्नेह में एक दूसरे के आभूषण को बदल करके पहनती हैं, जरा देखो तो सही मेरे कैसे लगे, मेरा तू पहन दे तेरा मैं पहन लूं, जैसे बदल करके पहन लेती हैं, ऐसे ही यहां पर विभिन्न श्री अंग रूपी सखियों ने आभूषण को जैसे पलट करके पहन लिया है, ऐसा मालूम होता है। ये उत्प्रेक्षा करते हुए विराजमान हो रहे हैं। 38वें श्लोक में कल कह आए थे कि गोस्तनाक्ष मणिहार वेष्ट नहीं, गोस्तन माने गले में पहने जाने वाला गोपहार, बड़ी ठूसी जो ऊपर से धारण की जाती है, उस ठूसी हार को गोस्तन के जिसमें बड़े बड़े नग और बड़े बड़े मोती जिसमें लगे हुए हैं, ऐसे गोस्तन नामक हार को द्राग नितम्बम अकरोत अलंकृतम, श्री राधिका ने अपनी कटी के ऊपर धारण कर लिया, नितंब के ऊपर धारण करके विराजमान हुए, कमर में धारण कर लिया है। और कंठ मंद वंदित कंकणी सृजन, और किंकणी माने कमर में पहनने वाला जो कोधनी का आभूषण था उसको श्री विश्वानंदिनी ने, नुकुंजेश्वरी ने आज कंठ में धारण कर लिया है। रासेश्वरी उसको कंठ में धारण करके विराजमान हुई। और मूर्धनि वेण शिखरे ललाटकाम, जो जूड़ा बांध रखा है उसमें तो इन्होंने जो बंदनी है ललाट का, ललाट के ऊपर धारण करने वाली जो बंदनी है उसको तो बैनी के ऊपर बांध लिया, और बैनी के ऊपर बांधने वाला जो वेणी है उस वेणी को इन्होंने माथे के ऊपर बांध लिया है। तो कोई का आभूषण कहीं धारण करके विभ्रम दशा को प्राप्त हो रही है। उसी का लक्षण उज्ज्वल नीलमणि में वर्णन किया गया था कि बल्लभ प्राप्त बेलायाम मदनावेश संभ्रमा विभ्रमो हार माल्यादि भूषा स्थान विपर्य। हार माल्य इत्यादि भूषाओं के आभूषणों के स्थान का विपर्य प्राप्त हो जाना, उसका नाम विभ्रम दशा है। उस विभ्रम दशा में विराजमान हो गई। अब विभ्रम दशा का ही आगे वर्णन कर रहे हैं। 39वां श्लोक देखेंगे, पद्य देखेंगे कि लोचने मृग मद द्रवांजिते भाल मंजन विशेष कार्चितम हंत यावक रसेन निर्ममे स्थासकम तन मनुदित ज्वरा। श्री विश्वानंदिनी ने, रासेश्वरी ने लोचने मृगमद द्रवांजिते, नयनों में तो नयनों के ऊपर जहां काजल लगाना चाहिए था, अब उस काजल के स्थान पर कस्तूरी लगा करके विराजमान हो गई। अब कस्तूरी भी काली होती है, काजल भी काला होता है, परंतु इनको होश नहीं है। नयनों में जहां पर काजल लगाना चाहिए था वहां पर लोचने मृगमद द्रव अंजिते, दोनों नेत्र, लोचने द्विवचन का प्रयोग है, दोनों नेत्र मृगवत द्रव अंजिते, ये कस्तूरी के द्रव से अंजित हो गए, नयनों में कस्तूरी लगा करके विराजमान हो गए। और भालम अंजन विशेष कार्चितम, और श्रीमस्तक के ऊपर कस्तूरी की जो श्याम बिंदु लगानी चाहिए थी, श्याम बंदनी, उस श्याम बंदनी की जगह है कज्जल की बिंदु मस्तक के ऊपर लगा रही है। नयनों में कस्तूरी लगाने लगी और श्री मस्तक के ऊपर काजल की बूंद लगा करके विराजमान। नेत्र की वस्तु पहुंच गई ललाट पर, ललाट का जो श्रृंगार है रंजन, वो पहुंच गया नेत्र में। हंत यावक रसेन निर्ममे स्थासकम, और श्री किशोरी जी ने यावक माने जो अलता का रस था, उस अलता के रस को चरण में तो लगाया नहीं, जल्दी जल्दी में आलता को अपने मस्तक के ऊपर खोर के रूप में धारण करके विराजमान हो गई। स्थासकम, बिंदी के नीचे एक छोटी सी जो लकीर प्रायः दाक्षिणात्य विधि में नीचे खोर धारण की जाती है, तो उस खोर को श्रीमस्तक की बिंदी और उसके नीचे एक छोटी सी लकीर जो कि चंदन की या भस्म की धारण की जाती है, तो उस चंदन या भस्म की उस खोर के स्थान पर इन्होंने अलता जो है वो अलता को मस्तक के ऊपर लगा लिया। तो हंत यावक रसे निर्मम के में स्थासकम, मस्तक के ऊपर खोर उसको यावक रस से लगा लिया है।
नाक के ऊपर भाल में बीच में एक छोटी सी रेखा जो की लगाई जाती है, प्राय दाक्षिणात्य विधि में दक्षिण में प्राय सभी महिलाएं लगाती हैं, सभी पुरुष भी लगाते हैं। नीचे खोर जो है वो खोर जरा सी लगा करके विराजमान होते, बीच में एक छोटी सी रेखा। तो उस खोर को स्थासक जो है, उस स्थासक को इन्होंने तनु अनुदित त्वरा उनको श्रीमस्तक के ऊपर धारण कर लिया। तो राधा इन्होंने खोर लगा करके आज तनु अनुदित त्वरा, इस प्रकार शरीर जो है उसमें उदित त्वरा, तनु अनुदित त्वरा, इनके श्रीअंग में अत्यंत त्वरा उस समय उदय हो रही है और जल्दी जल्दी में जल्दबाजी में कहीं का आभूषण कहीं धारण करते हुए विराजमान है। ये खोर कहीं रक्षा के लिए, कहीं डिठोना के रूप में जो लगाई जाती है, डिठोना नजर नहीं लग जाए तो उसके लिए कभी ठोड़ी के ऊपर तीन बिंदु, कभी मस्तक जो है उसके ऊपर एक हल्की सी रेखा, उस खोर को उस समय धारण करके विराजमान हुई, नजर नहीं लग जाए, इसके लिए प्राय उसको लगाते। अब नील मंजुल निचोल संवृता, श्री विश्वानंद ने उस समय नीले रंग के मंजुल जो ओढ़नी उसको धारण करके विराजमान हुई। नील निचोल जो नीला जो ओढ़नी, उस नीली ओढ़नी को धारण करके श्री प्रिया विराजमान हुई। शास्त्र में एक आदेश भी दिया गया है, जहां कोई भी व्रत या व्रत नहीं हो तो सामान्य व्यवहार की रीति में भी जो पयोव्रत है, उस पयोव्रत में जहां विधि निषेध का श्रीमद् भागवत में वर्णन किया गया, वहां पर पयोव्रत के प्रसंग में यह कहा गया कि बिना नासंबीता ब्रजेत बही, बिना कोई उत्तरीय वस्त्र लिए बिना महिला को, स्त्रियों को घर के बाहर नहीं निकलना चाहिए। माने महिलाओं के को घर के बाहर निकलते समय कहीं कोई चादर या कोई दूसरा एक जो वस्त्र है उसको भी धारण करके तो जाना चाहिए। ये नासंबीता बहिर्ब्रजे, ये कहीं वो जहां पर पुंसवन व्रत का वर्णन किया गया है। उस पुंसवन व्रत के वर्णन में कहीं ये निरूपण है। षष्ठ स्कंद में पुंसवन व्रत के वर्णन में ये एक पुराने शिष्टाचार, भारतीय नारी के एक सामान्य शिष्टाचार के रूप में इस बात को विशेष रूप से कहा गया। विशेष रूप से जो कोई व्रत धारण किए हुए हैं, अब व्रत तो कोई ना कोई चलते ही रहते हैं, व्रत नहीं हो तो उस स्थिति में भी कोई ना कोई उत्तरीय वस्त्र लेकर के अवश्य जाना चाहिए था। और पहले ये बात बड़ी आम थी कि वहां पर महिलाएं जब भी निकलती थी तो कोई ना कोई ओढ़नी या कोई उत्तरीय वस्त्र लेकर के ही निकलती थी। अब धीरे धीरे वो पद्धति सब ओढ़नी ओढ़ना और वो सब गए आए, वो सब समाप्त हो गए। परंतु पहले रीत ऐसी थी कि संविता होकर के ही बाहर निकलने का एक शिष्टाचार था, एक शिष्ट प्रकार था। तो आज नील मंजुल निचोल समृता, श्री विश्वानंद ने नील मंजुल सुंदर जो ओढ़नी उससे समृद्ध होकर के आप ओढ़नी को धारण करके श्री प्रिया जी निकल रही हैं। नील मंजिल निचोल समृता। आज ऐसा लग रहा है कि माधुरी निर्गात पुरात बही, उत्प्रेक्षा है कि मानो मधुरिमा ही मूर्तमान होकर के घर के बाहर निकली है। ऐसी किशोरी जी जल्दी जल्दी उल्टा सीधा श्रृंगार धारण करके और आप निकली। तो माधुरी निर्गात पुरात बही, मानो अपने घर के बाहर घर की मधुरमा ही जैसे मूर्तिमान रूप धारण करके निकली हो। ये उत्प्रेक्षा हो गई। अथवा कौमुदीव घंटाम गताक्षतौ, श्री किशोरी जी कैसी लग रही हैं, अथवा ऐसा लग रहा है कि मानो चांदनी ही कौमुदी, चांदनी ही मूर्तिमान स्वरूप होकर के पृथ्वी के ऊपर उतर आई है, घनीभूत होकर के चांदनी ही चली आई है। आज भी सह किम घनेन नेतात्मनोन्तरे, अथवा ऐसा लग रहा है कि मानो किसी बादल ने किसी बिजली को अपने भीतर, कौमुदी को ही, चांदनी को ही अपने भीतर घेर लिया है, बांध लिया है। ऐसे तो नीला जो वस्त्र है वो तो हो गया बादल, और श्री किशोरी जी वो हो गई स्वयं कौमुदी चांदनी। तो मानो नील बादल ने कौमुदी को ही, चांदनी को ही भीतर बांध लिया। जहां पर निर्णय न हो पाए वहां पर संदेह अलंकार। यदि मानो।